ढाल या प्रवणता। अंतराल की ढाल या प्रवणता, स्लोप ऑफ द इंटरवल। किसी रेखा या उसके किसी अंतराल की ढाल यह बताती है कि रेखा कितनी तेजी से चढ़ती या उतरती है। रेखा के किसी अंतराल ए बी की ढाल का मान y निर्देशांक के बी बिंदु से ए बिंदु तक परिवर्तित होने तथा x निर्देशांक के बी बिंदु से ए बिंदु तक परिवर्तित होने के बीच का अनुपात है। ढाल को प्रवणता भी कहा जाता है। हम ढाल के लिए प्रवणता शब्द का उपयोग करेंगे। यदि बिंदु ए के निर्देशांक एक दो और बिंदु बी के निर्देशांक पाँच सात हैं, तब अंतराल ए बी की ढाल बराबर वाई टू ऋण वाई वन बटे एक्स टू ऋण एक्स वन, यानी सात ऋण दो बटे पाँच ऋण एक बराबर पाँच बटे चार। इस आकृति को हम ध्यानपूर्वक देखें तो हमें एक समकोण त्रिभुज नजर आता है जिसका समकोण बिंदु सी पर है। यदि हम रेखाखंड ए बी का विस्तार करें तो वह किसी बिंदु P पर x अक्ष को प्रतिच्छेद करेगा। यह रेखा x अक्ष पर जो कोण बनाएगी वही कोण त्रिभुज ABC के बिंदु A पर बन रहा है। माना यह कोण थीटा है। अतः अंतराल ए बी की प्रवणता बराबर y2 ऋण y1 बटे x2 ऋण x1, यानी ये बराबर होगा BC बटे AC बराबर टेन थीटा। इसलिए प्रवणता बराबर BC बटे AC बराबर टेन थीटा। यदि बिंदु B को पहला और बिंदु A को दूसरा बिंदु माने तब क्या ढाल बदल जाएगा? प्रवणता बराबर दो ऋण सात बटे एक ऋण पाँच बराबर ऋण पाँच बटे ऋण चार बराबर पाँच बटे चार, अर्थात दिए गए दो बिंदुओं में से किसी भी बिंदु को प्रथम बिंदु या द्वितीय बिंदु मानने पर उन बिंदुओं से गुजरने वाली रेखा या अंतराल की प्रवणता का मान परिवर्तित नहीं होता। अब आलेख 12 में दिखाए गए अंतराल ए बी की प्रवणता पर विचार कीजिए। अंतराल ए बी की प्रवणता बराबर एक ऋण सात बटे पाँच ऋण दो बराबर ऋण छः बटे तीन बराबर ऋण दो, अर्थात यदि किसी अंतराल में ए से बी की दिशा में बढ़ने पर y का मान घटता जाता हो और x का मान बढ़ता जाता हो तो इस प्रकार के अंतराल की प्रवणता ऋणात्मक होती है।
विशेष स्थितियाँ। पहला, जब अंतराल क्षैतिज हो, इस स्थिति में y2 ऋण y1 शून्य है और इसलिए प्रवणता शून्य है। दूसरी स्थिति, जब अंतराल ऊर्ध्वाधर हो, इस स्थिति में x2 ऋण x1 शून्य है, चूँकि शून्य से विभाजन परिभाषित नहीं है, इसलिए हम कह सकते हैं कि प्रवणता परिभाषित नहीं है। सोचें एवं चर्चा करें। दिए गए आलेख पंद्रह को देखिए। आप इनकी प्रवणता के विषय में क्या कहेंगे? अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। कौन-कौन से रेखाखंड की प्रवणता धनात्मक है और कौन-कौन से रेखाखंड की प्रवणता ऋणात्मक। रेखा की प्रवणता। रेखा की प्रवणता को रेखा के किसी अंतराल की प्रवणता से परिभाषित किया जाता है, क्योंकि रेखा के किन्हीं भी दो अंतरालों की प्रवणता बराबर होती है। मान लीजिए कि दो अंतराल ए बी और पी क्यू एक ही रेखा पर हैं। समकोण त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर की रचना कीजिए, जिसकी भुजाएँ ए सी और पी आर एक्स अक्ष के समांतर हैं तथा बी सी और क्यू आर वाई अक्ष के समांतर हैं। त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर में ए सी समांतर है पी आर के तथा ए क्यू तिर्यक रेखा उन्हें काटती है, इसलिए कोण ए और कोण पी बराबर हैं क्योंकि यह संगत कोण है। इसी तरह बी सी समांतर है क्यू आर के तथा ए क्यू तिर्यक रेखा उन्हें काटती है, इसलिए कोण बी और कोण क्यू बराबर होंगे क्योंकि यह संगत कोण है। कोण सी बराबर कोण आर, ये दोनों समकोण हैं, इसलिए त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के और इसलिए क्यू आर बटे पी आर बराबर बी सी बटे ए सी। दो समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, इसलिए अतः हम कह सकते हैं कि इन दोनों अंतरालों ए बी और पी क्यू की प्रवणता बराबर है।